वीडियो में गोल्ड का एनालिसिस करेंगे कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में गोल्ड में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। अभी लाइव ट्रेडिंग में देखोगे तो साठ हज़ार दो सौ के आसपास अभी ट्रेडिंग हो रहा है। काफ़ी दिन से देखोगे तो गोल्ड में आपको बाइंग देखने को मिल रहा है। लगभग लगभग छप्पन हज़ार पाँच सौ के यहाँ पे लो किया था, वहाँ से नॉन स्टॉप देखोगे तो अभी साठ हज़ार के ऊपर ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। तो आने वाले दिनों में क्या अगेन ये रैली कंटिन्यू रहेगा और जो डिप मिलेगा वहाँ पे हमको सेल की पोजीशन बनाना चाहिए या अगेन हमको बाई की पोजीशन प्रेफर करना चाहिए। कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर टेक्निकल बेस के ऊपर बताने की कोशिश करूंगा। रही बात फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप बात करेंगे सबसे पहले ओवरऑल ट्रेंड की बात करूंगा और अभी जो ट्रेंड दिख रहा है उसके बेस के ऊपर क्या हो सकता है वो भी यहाँ पे डिस्कस करूंगा। देखो ये ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया, अभी इस ट्रेंड लाइन का महत्व क्या है और आने वाले दिनों में क्या प्रोबेबिलिटी बन सकती है। तो सबसे हाईएस्ट टॉप की बात करूंगा जो मई 2023 में लगा, लगभग लगभग अभी छः महीने का समय हो चुका है। तो मई 2023 में बात करूंगा तो लगभग लगभग ये जो हाई निकल के आ रहा है वो 62 के आसपास निकल के आ रहा है। वहाँ से देखोगे तो एक गिरावट आई थी, लग रहा था मार्केट ऊपर जाएगा, लेकिन अगेन गिरावट आई, लग रहा था यहाँ पे अगेन मार्केट ऊपर जाएगा, फिर गिरावट आई। और यहाँ से देखोगे तो फर्स्ट टाइम ऐसे देखने को मिल रहा है जहाँ पे गोल्ड ने ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट कर चुका है। देखो यहाँ पे देखोगे तो ये एक हाईएस्ट टॉप, ये, उसके बाद सेकंड, उसके बाद थर्ड और ये फोर्थ। तो यहाँ से फोर्थ ऐसे जो रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है जहाँ से प्रीवियस रेजिस्टेंस के ऊपर ये सस्टेन कर रहा है और ट्रेंड लाइन के ऊपर भी ये रिस्पेक्ट कर रहा है, मतलब दोनों कंफर्मेशन हो चुका है। मतलब यहाँ से देखोगे तो एक और ये दो और ये तीन और ये चार, चौथी बार और ये पांचवी बार जब टच किया तब इसने ब्रेकआउट किया और ब्रेकआउट ऐसा छोटा मोटा ब्रेकआउट नहीं किया, बहुत ज़बरदस्त ब्रेकआउट कर चुका है। तो इन द केस यहाँ से मार्केट का जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था ये बहुत स्ट्रांग रेजिस्टेंस था फिफ्टी नाइन पाँच सौ के आसपास। अभी ये फिफ्टी नाइन पाँच सौ के ऊपर ट्रेड हो रहा है। तो in the case market again दोबारा फिफ्टी नाइन पाँच सौ के आसपास आता है तो ये जो लेवल्स है वो मेरे हिसाब से एक बाइंग लेवल बन सकता है। अभी यहाँ पे डबल कंफर्मेशन कैसे बन रहा है, ट्रेंड लाइन को भी इसने ब्रेकआउट किया। सेकंड चीज़ है जो करेक्शन होना था वो ऑलरेडी हो चुका है, मतलब यहाँ पे 62 से जो सेलिंग देखने को मिला वो लगभग लगभग 56 तक देखने को मिला, तो लगभग लगभग 6000 पॉइंट की गिरावट ऑलरेडी हो चुकी है। यहाँ से देखोगे तो जो रैली मिलना था जहाँ से बाइंग बढ़िया से बॉटम बनना था वो बन चुका है। तो इन द केस मार्केट यहाँ से अगेन डिप मिलता है गोल्ड के लिए। मई 2024 का लेके टारगेट लेके चलते हो या कोई दिवाली तक टारगेट लेके चलते हैं तो अगेन यहाँ पे एक फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन पाँच सौ से लेके 59 के रेंज में एक करेक्शन आता है तो वो आपके लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकता है। क्योंकि अभी हो सके दसरे का दिन है आज में, तो हो सके इसके बाद थोड़ा सा एक सेलिंग प्रेशर मिल जाए और वो सेलिंग प्रेशर थोड़ा सा हज़ार पॉइंट की गिरावट मिल जाए तो वो आपके लिए क्या है बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकता है। तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम गिरावट में एक्सपेक्टेड करता वो रहेगी 59 के आसपास। ये जोन के बीच में पिछली बार भी देखोगे तो काफ़ी रेजिस्टेंस जोन बना था, यहाँ पे एक बार टच किया था फिर गिरावट, यहाँ पे एक बार टच किया फिर गिरावट, यहाँ पे एक बार टच किया फिर गिरावट, यहाँ पे एक बार टच किया फिर गिरावट। तो ये जो जोन निकल के आ रहा है ये 59 से ले फिफ्टी नाइन पाँच सौ से लेके 59 के रेंज में ये क्या बन रहा है, सपोर्ट जोन बन रहा है। प्रीवियस क्या था, ये रेजिस्टेंस जोन था। तो इस जोन के बीच में मार्केट दोबारा मिलता है आपको तो बिल्कुल आपको बाइंग पोजीशन बनाना चाहिए। तो क्या हम वेट नहीं कर सकते, क्या हमको वेट करना चाहिए क्या? देखो दोनों प्रोबेबिलिटी बन सकती है, क्योंकि आपके पास हेवी क्वांटिटी है और आपने बिल्कुल गोल्ड में बाइंग ही नहीं किया और आप वेट नहीं करना चाहते हो तो अभी आप सी एम पी रेट से बाय कर लीजिए, स्मॉल क्वांटिटी बाय कर लीजिए। मैं हेवी क्वांटिटी की बात नहीं कर रहा हूँ। और इन द केस दोबारा वो 59 के रेंज में आता है तो वहाँ पे अगेन एक पोजीशन ऐड कर सकते हो। तो आने वाले दिनों में बायर्स के लिए क्या टारगेट लेके चलना चाहिए? तो आने वाले दिनों में मैं यहाँ पे एक्सपेक्टेड करता हूँ कि एक जो प्रीवियस हाई था वो 62 का, वहाँ तक एक बार गोल्ड जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ से काफ़ी दिन बाद ये फर्स्ट टाइम देखने को मिला जहाँ से ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़बरदस्त ये बुल मार्केट में जा चुका है। तो एक करेक्शन जो मिलती है गोल्ड में वो आप डिप के अंदर बाई करिए और आने वाले दिनों में 62 तक के टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड करिए। अभी काफ़ी लोगों ने बाय की पोजीशन बनाई होगी और उसको डर लग रहा होगा कि मैं इतना प्रॉफिट में बैठा हूँ और इन द केस यहाँ से मार्केट गिर जाता है तो मेरा प्रॉफिट चला जाएगा। तो भाई आपकी भी बात सही है, इन द केस यहाँ से मार्केट डाउन आता है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको यहाँ पे पोजीशन एग्जिट करना चाहिए साठ हज़ार के लेवल्स पे। तो यहाँ से 200 पॉइंट ऊपर ट्रेड हो रहा है, यहाँ से वो दो सौ पॉइंट ऊपर ट्रेड हो रहा है, तो यहाँ से वो सिक्सटी के नीचे, साठ हज़ार के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है। तो जो ऑलरेडी बाय की पोजीशन है वो मेरे हिसाब से एग्जिट करना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपका प्रॉफिट भी चला जाएगा और फिर आपको पछतावा भी होगा। उससे बेटर है कि आप प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाइए और दोबारा 59 के रेंज में आता है तो वहाँ पे एक पोजीशन ज़रूर ऐड कर सकते हो। अभी सेलर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंस लेवल्स रहेगा डाउन साइड में, जैसे ही वो डीप में आता है, हो सके इस रेंज के अंदर कभी भी वो आ जाए, इस रेंज के अंदर वो जब भी आए आपको क्या करना है, सेलर्स ने पोजीशन एग्जिट कर लेना चाहिए, क्योंकि आपको आने वाले दिनों में जो अगेन टॉप लगेगा तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसकी वजह से जो सेलर्स है वो जब भी इसके अंदर हज़ार पॉइंट की करेक्शन मिल जाती है तो मेरे हिसाब से आपको पोजीशन स्क्वायर अप करना चाहिए और फ्रेश सेल की सलाह बिल्कुल नहीं है। अभी बात करेंगे डॉलर इंडेक्स में, तो डॉलर इंडेक्स मेरे हिसाब से एम सिक्स मार्केट से भी थोड़ा सा इस बार आ, उतना रेजिस्टेंस नहीं लिया जितना गोल्ड ने लिया, तो वो प्रीवियस रेजिस्टेंस के ऊपर भी ट्रेड कर रहा है। लेकिन डॉलर इंडेक्स में देखोगे तो 1990 का बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो, तो अभी भी इसके पास ही ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ से 2000 का लेवल्स ध्यान में रखना, आप फ्रेश बाय करना चाहते हैं वो 2000 के ऊपर बिल्कुल बाय की पोजीशन बनाइए और 2100 के टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड कर सकते हो। लेकिन अभी इस लेवल पे बाय नहीं करना, बाय का बढ़िया लेवल बनता है 1900 के आसपास, तो 1900 का लेवल आने दीजिए, वहाँ पे बढ़िया से फ्रेश बाय की पोजीशन बनाइए। और अभी भी बाय करते हो तो एक लेवल्स आप सी एम पी रेट से भी बाय करते हो तो 1900 के लेवल्स के लिए आपके पास कैपिटल होना चाहिए, क्योंकि मेरे हिसाब से यहाँ से ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट नहीं करता है तब तक अभी ये फ्रेश बाय नहीं बनता है। फ्रेश बाय एक तो 1900 के लेवल्स पे बनेगा या ये 2000 का लेवल्स ब्रेकआउट करेगा तब बनेगा।
तो ये लेवल्स रहेंगे आने वाले दिनों में बायर्स के लिए। तो अभी जो बाय करके बैठे होंगे उनको कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, ट्रेल स्टॉप लॉस बोलता हूँ मैं इसको, 1950। तो 1950 के नीचे ये निकलना चालू हो जाता है तो आपको जो बाय की पोजीशन है वो स्क्वेयर अप कर देना है, क्योंकि इसके बाद कम से कम 50 पॉइंट की करेक्शन आपको गोल्ड में देखने को मिल सकता है। तो ये एनालिसिस आएगा बायर्स के लिए। अभी बात करेंगे सेलर्स के लिए। तो क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या? देखो सेल की पोजीशन बना सकते हो, लेकिन ये मैक्सिमम टू मैक्सिमम गिरावट 50 पॉइंट की रहेगी, तो ऐसा रिस्की ट्रेड मत लीजिए। बेटर है कि डिप के अंदर बाय कर लीजिए, क्योंकि अभी ये जो रैली देखने को मिला तो थोड़ा बहुत करेक्शन तो बनता ही है, तो थोड़ा बहुत करेक्शन के चक्कर में आप फंस सकते हो। लंबे समय के लिए आपको बाय की पोजीशन बनाना चाहिए, क्योंकि इसका जो अभी ट्रेंड है वो अप ट्रेंड है, और अप ट्रेंड मार्केट में आपको हमेशा बाय की ही पोजीशन प्रेफर करना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो सेल नहीं बनेगा, आएगा सेल, मैं बोल रहा हूँ सेल की पोजीशन प्रेफर नहीं करना चाहिए। इसका मतलब नहीं कि जो ऑलरेडी सेल पे बैठे उनको प्रॉफिट नहीं मिलेगा, उनको जरूर मिलेगा। उनको 2000 के ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ आपको सेल पे बैठना चाहिए। इन द केस मार्केट 1900 के रेंज के आसपास आता है तो एग्जिट की वो पोजीशन बनती है, लेकिन फ्रेश की सलाह नहीं है। और आप यहाँ पे एग्रेसिव ट्रेडर हो और रिस्की ट्रेड लेना चाहते हो तो 1950 के नीचे सेल की पोजीशन, 2000 का स्टॉप लॉस और टारगेट यहाँ पे 1900 का यहाँ पे सेट कर सकते हो। तो इस तरीके से भी आप एक सेल की पोजीशन रिस्की ट्रेड लेके कर सकते हो। तो कंप्लीट जानकारी मैंने गोल्ड के ऊपर बताने की कोशिश किया। फर्स्ट टाइम विजिट करिए, कोशिश करिए चैनल को सब्सक्राइब करने की। डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करिए। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।